नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम इंडिया और अफगानिस्तान के बीच जो वर्ल्ड कप का मैच नंबर नौ खेला जाएगा उसकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम बनाएंगे और हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे, तो आप वीडियो को पूरा याद से देख लीजिएगा। साथ ही देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा Arun Jaitley Stadium Delhi के ग्राउंड के ऊपर 11 अक्टूबर को दोपहर को दो बजे ये मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात देखो यार, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, पिन कमेंट में भी टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिएगा। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। और हाँ यार, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन दबा दो। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं Arun Jaitley Stadium Delhi के ग्राउंड की Pitch Report क्या रह सकती है और यहाँ की रिकॉर्ड क्या कहते हैं। देखो भाइयों, इस ग्राउंड के ऊपर 25 में से 12 मैच पहले बैटिंग और 12 मैच सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं और एक मैच नो रिजल्ट रहा है। वहीं इन 25 मैचों में फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 241 रन देखने को मिला है। और अगर आप इन 25 मैचों में स्कोर पैटर्न की बात करोगे ना तो 200 से नीचे स्कोर 6 बार बना है, 200 से दो सौ उनचास के बीच में स्कोर 8 बार बना है, 250 से 299 के बीच में स्कोर 8 बार बना है और 300 प्लस स्कोर 2 बार बना है। अब अगर हम यहां से देखते हैं तो हमें ये देखने को मिलता है कि पिच थोड़ी बैलेंस दिख रही है। लेकिन यार एक बात बता दूं कि इस साल वर्ल्ड कप के अंदर इस ग्राउंड के ऊपर साउथ अफ्रीका और श्रीलंका का मैच खेला गया था और उस मैच में साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग करते हुए 428 रन बनाए 5 विकेट पे और श्रीलंका ने चेजिंग करते हुए 326 रन बनाए 10 विकेट पे। दोनों इनिंग के अंदर 300 प्लस रन बने थे। तो देखो यार, बैट्समैन को मदद मिल सकती है इस ग्राउंड के ऊपर। उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो 12 विकेट फास्ट बॉलर और 3 विकेट स्पिनर को मिले थे। और उस मैच के अंदर सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या थी कि साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग की थी तो साउथ अफ्रीका के 3 प्लेयर क्विंटन डी कॉक और एडन मार्करम ने सेंचुरी लगाई थी। और ये ऑलमोस्ट शायद हिस्ट्री में पहली बार ही ऐसा हुआ है वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में कि 3 प्लेयर किसी टीम के सेंचुरी लगा के जा रहे हैं। अब देखो दोस्तों, इस ग्राउंड की थोड़ी हिस्ट्री समझाता हूं। पहले इस ग्राउंड की पिच है ना वो थोड़ी स्लो होती थी, यहाँ पे आपको अनइवन बाउंस देखने को मिलता था जिसके अंदर फास्ट बॉलर और स्पिनर डोमिनेट करते थे। लेकिन अब ये न्यूज आ रही है कि यहाँ पे इसकी जो पिच की जो सोइल है ना वो चेंज की गई है और उस वजह से पिच बैट्समैन को मदद कर रही है। लेकिन अभी हम इस मैच के बेसिस पे बोले तो काफी हद तक पिच एक बैटिंग फ्रेंडली है और अगर हम यहाँ पे देख के बोले रिकॉर्ड तो आपको बैलेंस विकेट दिख रही है। तो मैं तो आपसे यही कहूंगा कि टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, टॉस होने के बाद जो अपडेट आएगी वो टेलीग्राम पे दे दूंगा। अभी के तौर पे हम बैटिंग फ्रेंडली पिच मान के ही प्रिडिक्शन करने वाले हैं।
उसके बाद देखो दोस्तों, इंडिया की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है एज कंपेयर टू अफगानिस्तान। उसके बाद देखो दोस्तों, एक बात बता दूं कि यहाँ पे इस रिकॉर्ड के बेसिस पे बैटिंग फ्रेंडली पिच दिख रही है, बैट्समैन को ज्यादा मदद मिल सकती है। हालांकि जो तेज बॉल डालते हैं ना, पेसर होते हैं, वो भी क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। इसमें मोहम्मद सिराज हो गया या हार्दिक पांड्या हो गया, जसप्रीत बुमराह हो गया। अगर आप अफगानिस्तान की तरफ से बात करो तो जो पेसर है ना, जो तेज बॉल डालते हैं, वो थोड़ा क्रूशियल रह सकते हैं। उसके बाद ड्यू यहाँ पे सेकंड इनिंग के अंदर देखी जा सकती है, तो टॉस जीतने वाली टीम बॉलिंग भी चूज कर सकती है। फिर भी देखो दोस्तों, एक बार फिर से कहूंगा कि टॉस होने के बाद फाइनल Pitch Report देख लीजिएगा, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर काफी हाई स्कोरिंग मैच गया था। अगर इस टाइप की पिच होती है तो यहाँ पे बैट्समैन धमाका करने वाले हैं, ये चीज आप ध्यान रख लीजिएगा। हाँ, एक चीज टीम बनाते ध्यान रखिएगा कि इंडिया की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है अफगानिस्तान से, और हम ये उम्मीद करके चलते हैं कि इंडिया ये वाला मैच जीते अफगानिस्तान से। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि भारत की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, न्यूज ये आ रही है कि शुभमन गिल ये वाला मैच फिर से नहीं खेलेंगे, तो ऐसे में रोहित शर्मा और ईशान किशन ओपनर, तीन नंबर पे विराट कोहली, ये तीन player top order. Middle order की बात करें तो श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा। उसके बाद इस मैच में टीम इंडिया आर अश्विन की जगह मोहम्मद शमी या शार्दुल ठाकुर में से किसी एक को मौका दे सकती है, जिसमें हाई चांस मोहम्मद शमी के लग रहे। उसके बाद कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह, तीन बॉलर ये, चौथा बॉलर आर अश्विन और मोहम्मद शमी में से जो भी खेलेगा वो, हाई चांस है मोहम्मद शमी खेल सकता है, ठाकुर भी खेल सकता है। पांचवा बॉलर यहाँ पे रविंद्र जडेजा और छठा बॉलिंग ऑप्शन हार्दिक पांड्या आपको देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे अगर पिच बैटिंग फ्रेंडली होती है और स्पिनर को कम मदद होती है तो यहाँ पे एक चीज देखने को मिल सकती है कि लास्ट मैच में हार्दिक पांड्या ने कम ओवर की बॉलिंग की थी, इस मैच में ज्यादा ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं। उसके साथ साथ देखो दोस्तों, लास्ट मैच में इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा और ईशान किशन दोनों फ्लॉप हो गए थे, तो अगर पिच बैटिंग फ्रेंडली होती है तो इनमें से कोई एक या ये दोनों अच्छे रन स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हो एक यहाँ पे श्रेयस अय्यर डिफरेंशियल प्लेयर है, बाकी सेफ ऑप्शन सिंपल है, विराट कोहली अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं इस ग्राउंड पे, उनका होम ग्राउंड भी है Delhi का। उसके बाद केएल राहुल विकेट कीपिंग करेंगे, उससे पॉइंट देंगे। उसके बाद हार्दिक पांड्या बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, तीन ये, चौथा प्लेयर जसप्रीत बुमराह और पांचवा प्लेयर मोहम्मद सिराज, ये पांच प्लेयर मेरे लिए अभी तक सेफ है। उसके बाद रोहित, ईशान और श्रेयस अय्यर में से चाहो तो किसी एक या दो को ले सकते हो, फिर जडेजा पे फोकस कर सकते हो। अगर यहाँ पे शमी खेलता है तो शमी इस ग्राउंड के ऊपर भी काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करता है और शमी के जो रिकॉर्ड है ना अफगानिस्तान के खिलाफ, वो भी काफी अच्छे यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। बाकी देखो दोस्तों, इंडिया की तरफ से हाई चांस है ये Playing XI है। अगर कोई भी Playing XI के अंदर चेंज होता है तो वो तो मैं आपको टॉस होने के बाद टेलीग्राम पे ही अपडेट कर पाऊंगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं अफगानिस्तान की आपको क्या Playing XI देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, अफगानिस्तान की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज और इब्राहिम जादरान ओपनर, तीन नंबर पे रहमत शाह, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर।
उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो हसमतुल्ला साइदी, नजीबुल्लाह जादरान, मोहम्मद नबी, अजमतुल्ला उमरजई और राशिद खान तक बैटिंग कर लेते हैं। और इनकी तरफ से अगर हम बॉलिंग की बात करें तो फजल हक फारूकी, नवीन उल हक, मुजीबुर रहमान, राशिद खान, अजमतुल्ला उमरजई और मोहम्मद नबी, ये छह बॉलिंग ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से फजल हक फारूकी पावर प्ले में बॉलिंग करने आता है, उनके साथ मुजीबुर रहमान बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद नवीन उल हक मिडिल ओवर और डेथ में बॉलिंग करने आएगा, राशिद खान मिडिल ओवर में बॉलिंग करने आएगा और अजमतुल्ला उमरजई और मोहम्मद नबी है, इनमें से अजमतुल्ला उमरजई पावर प्ले में कुछ ओवर डाल सकते हैं और मोहम्मद नबी मिडिल ओवर में बॉलिंग करने आ सकता है इनकी तरफ से। अब देखो दोस्तों, इनकी तरफ से लास्ट मैच में गुरबाज ने अच्छा बैटिंग से परफॉर्मेंस दिया था और जादरान ने भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन इस मैच में गुरबाज और जादरान के सामने इंडिया के दो मेन पेसर मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह होंगे। तो ऐसे में देखने वाली बात होगी ये प्लेयर कैसा परफॉर्मेंस देते हैं। उसके बाद देखो यार यहाँ पे क्या है कि लास्ट मैच में मोहम्मद नबी थोड़ा फ्लॉप हो गए थे, लेकिन इंडिया के खिलाफ अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं। लास्ट मैच में राशिद खान भी थोड़ा फ्लॉप हो गए थे, तो ये भी इंडिया के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड कैरी करते हैं। और उसके बाद यहाँ पे फजल हक फारूकी पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे। अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग करती है ना, तो अंडर the light starting के पाँच दस ओवर थोड़ी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो ऐसे में फजल हक फारूकी को आप ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल मान के चल सकते हो। और यहाँ पे नवीन उल हक डेथ में बॉलिंग करने आएंगे। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो नवीन उल हक भी आपके लिए ग्रैंड लीग का एक डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकता है। बाकी देखो दोस्तों, हाई चांस तो इनकी तरफ से यही Playing XI है, कोई और चेंज होता हुआ मेरे को दिख नहीं रहा है। एक प्लेयर है इकराम अखिल, अगर इसको इनकी टीम मौका देती है तो देखने वाली बात है। बाकी यहाँ पे शायद इनकी टीम कोई चेंज नहीं करेगी इस मैच के अंदर। तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। और देखो दोस्तों, स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आप इस मैच में मात्र दस रुपए में गैजेट लीग ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप फर्स्ट रैंक लाते हो तो आप जीत सकते हो आईफोन 14। और स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर कंपटीशन बिल्कुल ही कम है। साथ ही देखो दोस्तों, अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो ना तो स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आपको मिलती है एक बाजीगर टिकट, वो भी मिनिमम सौ रुपए डिपॉजिट करने पे, जिसका फर्स्ट जो बाजीगर लीग होती है ना उसका फर्स्ट प्राइस पच्चीस हजार है। तो ये आप सौ रुपए डिपॉजिट करके एक बाजीगर टिकट भी बिल्कुल फ्री में पा सकते हो। उसके साथ साथ देखो दोस्तों, वर्ल्ड कप के अंदर आपको स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर तीस लाख का लीडर बोर्ड देखने को मिलता है। जितना आप खेलोगे उतने आपके लीडर बोर्ड में रैंक अच्छी आएगी। और इस लीडर बोर्ड की फर्स्ट प्राइज है पांच लाख रुपए। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। और स्पोर्ट्सबाजी के ऊपर आप स्टेट फैंटेसी भी खेल सकते हो और प्लेयर के स्टॉक को ट्रेड भी कर सकते हो, उनके बारे में आपको आगे बताऊं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इंडिया और अफगानिस्तान के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। देखो दोस्तों, दोनों टीमों ने अब तक तीन हेड टू हेड मैच खेले, जिनमें से दो मैच भारत ने जीते और एक मैच हुआ है शायद टाई।
अब सिंपल सी बात है यार, इंडिया की टीम ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है एज कंपेयर टू अफगानिस्तान, एक चीज तो ये हमें माइंड में रखनी है। लेकिन एक चीज आपको ये भी ध्यान रखनी है, अगर स्पिन फ्रेंडली विकेट बनती है Delhi की तो वहां पे यहाँ पे जो अफगानिस्तान के स्पिनर है ना वो थोड़े क्रूशियल निकल के आ सकते हैं। बाकी लास्ट वाला मैच यहाँ पे साउथ अफ्रीका और श्रीलंका खेला गया था इस ग्राउंड के ऊपर, उस मैच के अंदर क्लियरली बैट्समैन का दबदबा देखने को मिला था। अगर वैसी पिच होती है तो नो डाउट इंडिया की टीम स्ट्रोंग है और अपने को इंडिया के फेवर में ही टीम बनानी है, उलटफेर होने के चांस थोड़े कम है। अब देखो दोस्तों, हम इंडिया के प्लेयरों के रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास है रोहित शर्मा, छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है, राइट हैंडेड बैट्समैन, ओपनिंग करने आता है। अफगानिस्तान के खिलाफ दो मैचों में 19 रन है, 19 की एवरेज से। इस साल 2023 के अंदर सात मैचों में 540 रन है, उनसठ पॉइंट चालीस की एवरेज से। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में इकहत्तर रन है, 35 की एवरेज से, और लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए थे। और यहाँ पे अफगानिस्तान का एक प्लेयर है मुजीबुर रहमान, इस प्लेयर ने रोहित शर्मा को एक बार आउट किया हुआ है, एलबीडब्ल्यू किया, क्या पता बोल्ड किया हुआ है। दूसरा रोहित शर्मा को खतरा रह सकता है फजल फारूकी, जो कि एक left arm fast medium pacer है। अब सिंपल सी बात है, देखो यार छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है, अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच होती है तो रोहित अच्छा परफॉर्म कर सकता है, लेकिन थोड़ा सा इन दो प्लेयरों से खतरा रह सकता है। तो अगर आप रिस्क लेना चाहो तो आप यहाँ पे रिस्क ले सकते हो, बाकी मैं रिस्क लेने का रिकमेंडेशन नहीं देता, वो आपकी चॉइस रहेगी, मैंने आपको रिकॉर्ड बता दिया। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास है शुभमन गिल। देखो यार शुभमन गिल तो खेलेगा नहीं, अगर खेलता तो हम टीम के अंदर इसको रखते और कप्तान भी बना सकते। उसके बाद हमारे पास है ईशान किशन, 24 percent selection, lefty batsman, opening करने आएगा। अफगानिस्तान के खिलाफ अब तक मैच नहीं खेला है। अगर हम बात करें 2023 के अंदर तो 16 मैचों में 409 रन है, चौंतीस पॉइंट अठारह की एवरेज से। इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में 10 रन है, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गया था, जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लास्ट मैच वर्ल्ड कप का इंडिया ने खेला था उस मैच के अंदर। और अगर मैचअप की बात करें तो मुजीबुर रहमान से थोड़ा खतरा रह सकता है, lefty batsman, right arm off break spinner. अब सिंपल सी बात है, सिलेक्शन 24% है, ओपनिंग करने आएगा। उसके साथ साथ लास्ट मैच में इस ग्राउंड के ऊपर 428 प्लस रन बने थे फर्स्ट इनिंग में और 300 प्लस रन बने थे सेकंड इनिंग में। तो ऐसे में सिलेक्शन बहुत कम है, ग्रैंड लीग के अंदर मौका दे सकते हो अगर आप चाहो तो, लेकिन अगर आपको लगे कि आप मुजीबुर रहमान यहाँ पे क्रूशियल रहेगा तो यहाँ पे आप रिस्क भी ले सकते हो। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से विराट कोहली इक्यानवे परसेंट सिलेक्शन, अफगानिस्तान के खिलाफ दो मैचों में सड़सठ रन है, सड़सठ की एवरेज से। राइट हैंडेड बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आता है। लास्ट मैच में शानदार पिचासी रन की पारी भी खेली थी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। इस ग्राउंड के ऊपर आठ मैचों में चौवालीस की एवरेज से 222 रन है, तो हर जगह कमाल का परफॉर्मेंस है। खतरा रह सकता है, मोहम्मद नबी ने एक बार आउट किया है। दूसरा विराट कोहली थोड़ा सा right arm leg break spinner के सामने फंस सकता है, तो राशिद खान से भी खतरा रह सकता है। बाकी देखो यार होम ग्राउंड है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ज्यादातर लोग कैप्टन वाइस कैप्टन भी बनाएंगे, तो काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपको यहाँ पे विराट कोहली देखने को मिलने वाला है।
उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से श्रेयस अय्यर, मात्र उनतीस परसेंट सिलेक्शन, राइटी बैट्समैन, चार नंबर बैटिंग करने आता है। अफगानिस्तान के खिलाफ अब तक कोई मैच नहीं खेला है। अगर हम बात करें तो लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में अट्ठाईस रन है। अब अफगानिस्तान के खिलाफ कोई मैच ही नहीं खेला है तो यहाँ पे कोई भी आपको मैचअप देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन उनतीस परसेंट सिलेक्शन है ना, तो थोड़ा डिफरेंशियल रह सकता है। अब देखो दोस्तों श्रेयस अय्यर, विराट कोहली, उसके बाद ईशान किशन और रोहित शर्मा इंडिया के आपको टॉप ऑर्डर के चार बैट्समैन देखने को मिलते हैं, जिसमें रोहित का छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन है। उसके साथ साथ आप बात करो तो विराट का सिलेक्शन इक्यानवे परसेंट है, लेकिन यहाँ पे आप देखो ईशान किशन का चौबीस परसेंट सिलेक्शन और श्रेयस अय्यर का उनतीस परसेंट सिलेक्शन है। तो इनमें से कोई एक तो परफॉर्मेंस दे सकता है और ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए निकल के आ सकता है, जिसके ऊपर कम बंदे ध्यान दे रहे। अब देखो दोस्तों हम इंडिया के और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर स्टैट्स फैंटेसी भी खेल सकते हो, जिसके अंदर आपको कुछ क्वेश्चन मिलती हैं और आप उन क्वेश्चन को अबो या बिलो पे अपनी ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो और ट्रू या फॉल्स पे अपनी ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी ना वो तीन सौ पच्चीस से ज्यादा रन बनाएगी या कम रन बनाएगी। देखो सिंपल सी बात है, अगर अफगानिस्तान पहले बैटिंग करे तो आप यहाँ पे बिलो पे ट्रेड कर लेना, अगर यहाँ पे इंडिया पहले बैटिंग करे तो आप अबो पे ट्रेड कर सकते हो। उसके साथ साथ आपको स्पोर्ट्स बाजी ऐप के ऊपर स्टैट्स फैंटेसी के अंदर एक और क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि कोहली है ना वो राहुल से ज्यादा रन बनाएगा या नहीं बनाएगा इस मैच के अंदर, तो ट्रू और फॉल्स के ऑप्शन है। अगर आपको लगे ज्यादा बनाएगा तो आप ट्रू पे ट्रेड कर सकते हो, अगर आपको लगे कम बनाएगा तो आप फॉल्स पे ट्रेड कर सकते हो। और एक बात और बता दूं मेरे भाइयों, अगर आप एक बार ट्रेड ले लेते हो ना यहाँ पे ओपिनियन अपनी ओपिनियन की, तो उसके बाद आप उस ट्रेड को कभी भी एग्जिट कर सकते हो। जैसे ही आपका प्रॉफिट होने लगे या आपको लगे कि लॉस होने लग रहा है तो आप उसी टाइम उस ट्रेड को एग्जिट कर दो। अगर आप जैसे रेगुलर थोड़ा बहुत खेलोगे तो आप खुद भी सीख जाओगे, तो आप एग्जिट कर सकते हो। आप ऐसा नहीं कि लगा के छोड़ दिया और फिर प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ उसके बारे में ध्यान नहीं दिया, नहीं, आप कभी भी मैच के किसी भी टाइम उस चीज को एग्जिट कर सकते हो। प्राइसिंग चेंज होती रहती है उस चीज के अंदर, तो ये आप स्पेशली ध्यान रखना स्टेट्स फैंटेसी के अंदर। और आप स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर लाइव मैच में भी ऐसे क्वेश्चन के ऊपर अपनी ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। अब देखो दोस्तों इंडिया की तरफ से अगला प्लेयर है केएल राहुल, पिचासी percent selection, right batsman, पांच नंबर बैटिंग करने आता है। अफगानिस्तान के खिलाफ पांच मैचों में नब्बे रन है पैंतालीस की एवरेज से। लास्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सतानवे रन बनाए थे। अगर आप मैचअप की बात करो तो मोहम्मद नबी और राशिद खान ने एक एक बार आउट किया इस प्लेयर को। बाकी विकेट कीपिंग करेगा उससे भी एक्स्ट्रा पॉइंट देगा और काफी कमाल की फॉर्म में चल रहा है। उसके बाद देखो दोस्तों इंडिया की तरफ से Hardik Pandya, right handed batsman, right arm medium pacer, छह नंबर बैटिंग करने आता है। अगर आप अफगानिस्तान के खिलाफ बात करो तो एक मैच में सात रन और दो विकेट है। अगर आप बात करो यहाँ पे इस ग्राउंड के ऊपर तो एक मैच में छत्तीस रन है। अगर हम बात करें लास्ट मैच के अंदर तो एक विकेट निकाला था और ग्यारह रन बनाए थे। राशिद खान ने इस प्लेयर को एक बार आउट किया हुआ है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, लास्ट मैच में हार्दिक पांड्या ने कम ओवर की बॉलिंग की थी क्योंकि उस पिच के अंदर स्पिनर को मदद थी। लेकिन ये वाला मैच अगर स्पिनर को मदद नहीं होती और बैटिंग फ्रेंडली पिच होती है तो हार्दिक पांड्या की बैटिंग तो आएगी आएगी, इससे अलावा ये प्लेयर छह से सात या आठ ओवर की बॉलिंग भी कर सकता है। मिडिल ओवर के अंदर थोड़ा क्रूशल भी निकल के आ सकता है।
उसके बाद देखो दोस्तों, अगर हम इंडिया की तरफ से बात करें तो रविंद्र जडेजा पिचासी percent selection, lefty batsman, left arm orthodox spinner, सात नंबर बैटिंग करने आता है। अफगानिस्तान के खिलाफ अपने करियर में दो मैचों में 25 रन और सात विकेट है। 2023 के अंदर 16 मैचों में एक सौ नवासी रन, सत्ताईस के एवरेज और 18 विकेट है। लास्ट मैच जो था ना ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, उस मैच के अंदर तीन विकेट लिए थे, बैटिंग नहीं आई थी। और इस ग्राउंड के ऊपर पांच मैचों में 33 रन और नौ विकेट है। रिकॉर्ड सारे ही अच्छे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। हालांकि राशिद खान से थोड़ा सा खतरा रह सकता है, बाकी ये प्लेयर भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट निकल के आ सकता है। उसके बाद आपको इंडिया की तरफ से आर अश्विन देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से आर अश्विन ये वाला मैच नहीं खेलेगा, तो मैं इसके रिकॉर्ड के ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा। उसके बाद आपको इंडिया की तरफ से देखने को मिलेगा कुलदीप यादव, छियासठ percent selection, left arm chinaman spinner है। अफगानिस्तान के खिलाफ दो मैचों में दो विकेट है। अगर आप बात करो लास्ट मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, तो वहां पे भी दो विकेट निकाले थे। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में पांच विकेट निकाले हुए हैं। मेन स्पिनर है, इंपॉर्टेंट रह सकता है, लेकिन अगर पिच के अंदर स्पिनर को कम मदद होती है ना, तो ऐसे में आप चाहो तो इसको ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो, आपकी अपनी चॉइस होगी, लेकिन टॉस के टाइम Pitch Report देख के डिसाइड करना ये चीज। उसके बाद अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे इंडिया की तरफ से जसप्रीत बुमराह इक्यासी परसेंट सिलेक्शन देखने को मिलेगा, मेन पेसर है। अफगानिस्तान के खिलाफ एक मैच में दो विकेट है। अगर आप बात करो लास्ट मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ था, उसके अंदर दो विकेट निकाले थे। इस ग्राउंड के ऊपर दो मैचों में तीन विकेट है। मेन पेसर इंडिया का, क्रूशियल रह सकता है, पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों, इंडिया की तरफ से मोहम्मद सिराज, अफगानिस्तान के खिलाफ अब तक कोई मैच नहीं खेला है, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में एक विकेट है और लास्ट मैच में भी एक विकेट था। एक बात बता देता हूं आपको कि लास्ट मैच में स्पिनर को थोड़ी मदद थी, इस वजह से सिराज को इतनी बॉलिंग नहीं दी गई थी, लेकिन इस मैच के अंदर सिराज अच्छी खासी बॉलिंग भी कर सकता है और क्रूशियल भी रह सकता है। और सिराज का ऐसा है कि काफी कमाल के पेस से बॉलिंग करता है और इस ग्राउंड के ऊपर जो प्लेयर जितने अच्छे पेस से बॉलिंग करता है वो विकेट निकालता है। सिराज यहाँ पे आपके लिए ग्रैंड लीग में सीवीसी का भी ऑप्शन निकल के आ सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों, अगर अश्विन नहीं खेलेगा तो ऐसे में टीम इंडिया मोहम्मद शमी या ठाकुर में से किसी को मौका दे सकती है। अगर मोहम्मद शमी खेलता है तो right arm fast medium pacer है। अगर आप बात करो इस ग्राउंड के ऊपर तो तीन मैचों में सात विकेट है और यहाँ पे अगर आप बात करो अफगानिस्तान के खिलाफ तो दो मैचों में छह विकेट है। इस ग्राउंड के ऊपर भी शमी का रिकॉर्ड अच्छा है, अफगानिस्तान के खिलाफ भी शमी का रिकॉर्ड अच्छा है। बहुत ही कम बंदे ध्यान देंगे, अगर खेले तो टीम में ट्राई किया जा सकता है, या फिर अगर शमी नहीं खेलेगा तो ठाकुर खेल सकता है। बाकी अश्विन के खेलने के चांस कम है, अगर अश्विन खेले ना तो आप ये समझ लेना कि पीछे वो स्पिन फ्रेंडली विकेट है। बाकी मेरे को अश्विन के खेलने के चांस थोड़े कम लग रहे हैं इस मैच के अंदर। तो ये आपको इंडिया के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों, हम अफगानिस्तान के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी Playing XI बताई है, आपको वही Playing XI देखने को मिलने वाली है। कोई एक आधा चेंज होगा तो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों अफगानिस्तान की तरफ से सबसे पहला नाम है रहमानुल्लाह गुरबाज, सत्तर परसेंट सिलेक्शन है, राइट हैंड बैट्समैन है, ओपनिंग करने आएगा। इंडिया के खिलाफ अब तक कोई मैच नहीं खेला है। लास्ट मैच में सैंतालीस रन बनाए थे बांग्लादेश के खिलाफ। अगर हम बात करें 2023 के अंदर तो 12 मैचों में 423 रन है, 35.25 की एवरेज से। सबसे बड़ा खतरा मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह से रह सकता है। अगर पावर प्ले सर्वाइव कर जाता है तो फैंटेसी की टीम में आ सकता है, अगर पावर प्ले सर्वाइव नहीं करता है तो आउट जल्दी आउट होकर जा भी सकता है। तो ये चीज ध्यान रख लेना, सिराज और किससे, जसप्रीत बुमराह से खतरा रह सकता है इस प्लेयर को। सिलेक्शन सत्तर परसेंट, अगर हम इंडिया के फेवर में टीम बना रहे हो तो हो सकता है हम इस प्लेयर को ड्रॉप करके भी चल पड़े।
उसके बाद अगर हम बात करें तो इब्राहिम जादरान तिरसठ परसेंट सिलेक्शन ओपनिंग करने आता है, इंडिया के खिलाफ कोई मैच नहीं खेला है। लास्ट मैच में बाईस रन बनाए थे किसके खिलाफ, लास्ट मैच में बाईस रन बनाए थे इस प्लेयर ने बांग्लादेश के खिलाफ। 2023 के अंदर 12 मैचों में 500 रन है, पैंतालीस पॉइंट पांच की एवरेज से। एवरेज काफी कमाल की है, प्लेयर काफी अच्छा है। वही बात है, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह को इसको सर्वाइव करना पड़ेगा और उसके बाद जडेजा को सर्वाइव करना पड़ेगा, तभी ये फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की टीम में आ सकता है। अगर बिल्कुल ही पाटा विकेट होती है तो हो सकता है यहाँ पे इब्राहिम जादरान और गुरबाज दोनों ही फैंटेसी की टीम में आ जाए, लेकिन मेरे को यहाँ पे सिराज और बुमराह काफी क्वालिटी पेसर लग रहे हैं, इसलिए मेरे को थोड़ा मन में वो क्या डाउट आ रहा है कि ये चलेंगे या नहीं चलेंगे। उसके बाद हमारे पास तीसरा नाम है रहमत शाह, ग्यारह परसेंट सिलेक्शन, तीन नंबर ये बैटिंग करने आता है। अगर हम बात करें इस प्लेयर की तो 2023 में नौ मैचों के अंदर दो सौ चार रन है, बीस पॉइंट छियासठ की एवरेज और एक विकेट है। लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे। इस प्लेयर को रविंद्र जडेजा ने दो बार आउट किया और जसप्रीत बुमराह ने एक बार आउट किया, यानी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर के सामने आउट हो जाता है तो रविंद्र जडेजा से इसको खतरा रह सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास है हसमतुल्लाह शाहिदी, आठ परसेंट सिलेक्शन है, कप्तान है अफगानिस्तान की टीम का, चार नंबर ही बैटिंग करने आता है। अगर आप बात करो तो 2023 के अंदर 12 मैचों में दो सौ चौवन रन है, तीस की एवरेज और लास्ट मैच में अठारह रन बनाए थे। कुलदीप यादव ने एक बार आउट किया और जसप्रीत बुमराह ने एक बार आउट किया है, यानी जसप्रीत बुमराह और कुलदीप यादव से खतरा रह सकता है। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास है मोहम्मद नबी, पैंसठ परसेंट सिलेक्शन है, लास्ट मैच के अंदर छह रन बनाए थे, लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप था, लेकिन अगर आप 2023 के अंदर बात करो तो 12 मैचों में एक सौ इक्यानवे रन और 10 विकेट है। ये प्लेयर बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है और इंडिया के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस भी दे सकता है। सिलेक्शन भी पैंसठ परसेंट है, right handed batsman off break bowling कर लेता है। रविंद्र जडेजा ने एक बार आउट किया और मोहम्मद शमी ने इस प्लेयर को एक बार आउट किया हुआ है, तो ये आप देख सकते हो। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मैं टीम में रखूंगा इस प्लेयर को। उसके बाद अगर हम बात करें तो नजीबुल्लाह जादरान ग्यारह परसेंट सिलेक्शन, लेफ्टी बैट्समैन है, छह नंबर बैटिंग करने आता है। अगर आप 2023 के अंदर बात करो तो नौ मैचों में तेरह पॉइंट सोलह की एवरेज है। लास्ट मैच के अंदर मात्र पांच रन बनाए थे। हार्दिक पांड्या ने एक बार आउट किया, जडेजा ने इस प्लेयर को एक बार आउट किया है। देखो यार इस प्लेयर की फॉर्म बहुत ही खराब है, लेकिन बैटिंग पिच पिच होती है ना तो वो क्या कहते हैं ना, बहती गंगा में हर कोई हाथ धो रहा है, तो वैसा सीन हो सकता है। हिटर तो बहुत तगड़ा है, टी ट्वेंटी का जबरदस्त बैट्समैन है, लेकिन फॉर्म खराब है अभी और सिलेक्शन भी कम है, तो अभी मैं इतना रिकमेंड नहीं करूंगा। बाकी रिस्की प्लेयर आप सोच लीजिएगा। उसके बाद देखो दोस्तों हमारे पास है Rashid Khan, right handed batsman, leg break spinner है। अगर आप बात करो तो लास्ट मैच में फ्लॉप था, बांग्लादेश के खिलाफ नौ रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। 2023 के अंदर नौ मैचों में छियासी रन, बारह पॉइंट तिरासी की एवरेज, नौ विकेट है। जसप्रीत बुमराह से इसको खतरा रह सकता है थोड़ा बहुत, लेकिन यार एक खास बात है कि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, दस ओवर की बॉलिंग करेगा और बीस पच्चीस रन बैटिंग से भी बना सकते हैं, तो ये प्लेयर आप टीम में रख सकते हो बिंदास हो। उसके बाद अगर हम बात करें तो अजमतुल्लाह ओमरजई सत्ताईस percent selection, right batsman, right arm medium pacer, India के खिलाफ अब तक कोई मैच नहीं खेला है। 2023 के अंदर अब तक सात मैचों में 124 रन, चौंतीस की एवरेज और सात विकेट है। लास्ट मैच जो बांग्लादेश के खिलाफ था उसके अंदर बाईस रन और एक विकेट था। ऑलराउंडर परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इस प्लेयर को भी मैं अपनी विश लिस्ट में डाल के चल रहा हूँ कि मैं इस प्लेयर को ले सकता हूँ टीम के अंदर। उसके बाद आपको देखेंगे मुजीबुर रहमान, चौदह परसेंट सिलेक्शन है, right handed batsman, off break bowler है। देखो अगर आप बात करो ना तो 2023 के अंदर बारह मैचों में चौदह विकेट है, लास्ट मैच में विकेट लेते। लेकिन एक खास बात है, मुजीबुर रहमान पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आएगा।
अगर आप मुजीब उर रहमान को टीम में लेके चलने की सोच रहे हो तो आपको रोहित और ईशान में से किसी एक को ड्रॉप करने का रिस्क लेना पड़ सकता है या दोनों को भी ड्रॉप करने का रिस्क लेना पड़ सकता है, क्योंकि मुजीब अगर चलेगा तो इनमें से कोई तो फ्लॉप होगा, अदरवाइज मुजीब फ्लॉप होगा, सिंपल सी चीज है। उसके बाद हमारे पास है नवीन उल हक। देखो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट, एक तो कोहली के साथ इसकी राइवलरी आपको बताइए, लखनऊ का और आरसीबी का जो मैच था लखनऊ के अंदर, उसके अंदर आपने सबने देखा होगा। मात्र दस परसेंट सिलेक्शन, डेथ ओवर के अंदर बॉलिंग करने आ सकता है। दो हज़ार तेईस के अंदर चार मैचों में नौ विकेट है, यानी दो पॉइंट एक विकेट पर मैच है। लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाला था। Could be a trump player since a good death over bowler आप मान के चल सकते हो। बुमराह के जैसा एक्शन है, डेथ में बॉलिंग करने आता है और मिडिल ओवर में ही बॉलिंग कर सकता है। यहाँ पे इस प्लेयर के ऊपर आप थोड़ा ध्यान देके चल सकते हो, खासकर अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करे तो। उसके बाद देखो दोस्तों यहाँ पे फजल हक फारूकी बाईस percent selection, left arm fast medium pacer है। दो हज़ार तेईस के अंदर बारह मैचों में पंद्रह विकेट थे, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला था। यहाँ पे ये प्लेयर अंडर द लाइट थोड़ी बहुत स्विंग परचेज कर सकता है, यानी अगर सेकंड इनिंग के अंदर अफगानिस्तान की टीम बॉलिंग करे तो ये प्लेयर थोड़ी बहुत पावर प्ले में आपको स्विंग दे सकता है। हो सकता है इंडिया के टॉप ऑर्डर के एक आधे बैट्समैन को आउट कर दे, लेकिन इंडिया के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन इस ग्राउंड के ऊपर धमाका भी उठा सकता है। उसके बाद ये इनकी बेंच स्ट्रेंथ, अगर इनमें से कोई खेलेगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। Noor Ahmad left arm chinaman spinner है और Abdul Rahman right arm medium bowling कर लेता है। इकराम अखिल लेफ्टी बैट्समैन है, रियाज हसन राइटी बैट्समैन है। खेलने के चांस कम है, लेकिन खेलेगा तो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो ये आपको अफगानिस्तान के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों, हम सबसे पहले टीम की बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्मॉल लीग की स्पोर्ट्सबाजी की टीम है। विकेट कीपर में राहुल, बैटिंग में रोहित शर्मा और विराट कोहली, ऑलराउंडर में मोहम्मद नबी, हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा, बॉलिंग में राशिद खान, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव। यहाँ पे जो दस प्लेयर मैंने चूज किया, अब ग्यारह प्लेयर या तो ईशान किशन ले सकते हो आप यहाँ पे, या श्रेयस अय्यर ले सकते हो, या अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे तो मोहम्मद शमी के लिए तो आप उसको भी ले सकते हो यहाँ। उसके बाद यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन, विराट कोहली एक सेफ ऑप्शन है, हार्दिक पांड्या एक सेफ ऑप्शन है, उसके बाद मेरे लिए बुमराह एक सेफ ऑप्शन है। अभी तक मैं इन तीनों के बारे में सोच रहा हूँ स्मॉल लीग। देखो यार, स्मॉल लीग की टीम बनती है हमेशा सेफ। स्मॉल लीग का मतलब होता है दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर बस। अगर आपको स्मॉल लीग खेलनी है तो स्पोर्ट्स बाजी ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। और स्पोर्ट्स बाजी के ऊपर आप दस रुपए में गैजेट लीग भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें फर्स्ट प्राइज आईफोन फोर्टी है और ज़्यादा आपको कॉम्पिटिशन भी नहीं देखने को मिलता है यहाँ पे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। ये मेरी स्पोर्ट्स बाजी की स्मॉल लीग की टीम है, फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे भी दे दूंगा टॉस होने के बाद विद कैप्टन और वाइस कैप्टन। अभी एक दो कंफ्यूजन है पिच से रिलेटेड, वो चीज़ें हो सकता है मैं बाद में चेंज करूँ।
अब देखो दोस्तों, मैं मेरी आपको एक मेगा ग्रैंड लीग की टीम दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं यार कि आपको ऐसा नहीं कि मेगा ग्रैंड लीग ये जिताएगा वो जिताएगा, आप अपनी टीम अपने हिसाब से बनाओ, आप अपना आइडिया लेके बनाओ, कॉमन सेंस लगाओ। आप ए रैंक वन पे सिर्फ एक ही बंदा आता, आपने रिकॉर्ड देखे, आपने ये टीम भी देखी, अब इस टीम में आप क्या पॉसिबल चेंज कर सकते हो अपने लॉजिक लगा के, उस हिसाब से चेंज करो, एक दो प्लेयर का चेंज करो, आप अच्छी रैंक भी ला सकते हो। ये है हंड्रेड परसेंट रिस्क की, मैं कभी फॉलो करने को नहीं कहूंगा, आपको मैं दिखा रहा हूँ। विकेट कीपर में लोकेश राहुल, बैटिंग में विराट कोहली और रोहित शर्मा, ऑलराउंडर में हार्दिक पांड्या, मोहम्मद नबी और रविंद्र जडेजा, और बॉलिंग में राशिद खान, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह और नवीन उल हक। ये है दस प्लेयर। अब ग्यारहवां जो प्लेयर है वो कुलदीप यादव और श्रेयस अय्यर के बीच में मैं अभी थोड़ा कंफ्यूज हूँ, या अगर मोहम्मद शमी खेलता है तो उसको भी लेने के बीच में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, यानी कुलदीप को लूँ, मोहम्मद शमी को लूँ या यहाँ पे श्रेयस अय्यर को लूँ। उसके बाद रोहित शर्मा के साथ साथ अगर आप चाहो तो आप ईशान किशन को भी ले सकते हो, या रोहित शर्मा की जगह ईशान किशन ले सकते हो, या रोहित शर्मा की जगह मुजीबुर रहमान ले सकते हो। ये एक दो पॉसिबल चेंज कर सकते हो। अगर आपको नवीन उल हक पे ट्रस्ट ना हो तो नवीन उल हक की जगह अजमतुल्ला उमर जजाई या फजल हक फारूकी में से किसी एक को ले सकते हो। कप्तान मैंने हार्दिक पांड्या को बनाया, वाइस कप्तान सिराज को बनाया। कैप्टन वाइस कैप्टन दोनों ही रिस्की है, पहले बता रहा हूँ यहाँ पे। जैसे विराट कोहली सेफ है, राहुल सेफ है, रोहित भी सेफ है, जडेजा को भी लोग बनाएंगे, ये तीन चार प्लेयर सेफ है। अय्यर तीन चार नंबर बैटिंग करने आता वो भी सेफ है, लेकिन मैं थोड़ा रिस्क गया हूँ हार्दिक पांड्या और सिराज के साथ। तो ये आपको एक मेरी मेगा ग्रैंड लीग की टीम देखने को मिल रही है। बाकी टॉस होने के बाद जो अपडेट आएगी वो टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और हाँ यार, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम भी और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलो। धन्यवाद।